हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। और आज हम औसत का तीसरा भाग लेकर आए हैं दोस्तों, और इसमें बहुत ही अच्छे क्वेश्चन मैंने रखे हुए हैं जिनसे हमें exam में हमारी बहुत मदद होगी दोस्तों। तो आइए देखते हैं इन क्वेश्चनों को। पहला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, परिवार के पांच सदस्यों की औसत आयु पंद्रह वर्ष है, एक बच्चा आ जाने से औसत आयु चौदह वर्ष हो जाती है, तो नए बच्चे की आयु क्या है। इन ऐसे टाइप के जो क्वेश्चन हम पढ़ेंगे उनमें या तो कोई व्यक्ति आ रहा होगा या कोई व्यक्ति बाहर जा रहा होगा, तो इस वजह से औसत में डिफरेंस आ रहा होगा दोस्तों थोड़ा सा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए एक सूत्र मार्केट में चलता है या बुक्स में आपने पढ़ा होगा। जैसे अगर आपको नए बच्चे की आयु निकालनी है तो आप सूत्र को जानोगे कि नए बच्चे की आयु कैसे निकालेंगे दोस्तों। नए बच्चे की आयु अगर हमको निकालनी है तो सूत्र होता है दोस्तों, जो इसका पुराना औसत है उसको लिखेंगे पुराना औसत, ठीक है दोस्तों, और प्लस माइनस यहाँ पे लिखेंगे कुल व्यक्तियों की संख्या, कुल व्यक्तियों की संख्या, और यहाँ पर आएगा दोस्तों गुणा में वृद्धि मतलब बढ़ोतरी अथवा कमी, अथवा आएगा दोस्तों कमी, ठीक है। अब ये सूत्र बहुत जगह बुक्स में दे रखा है दोस्तों, और इससे क्वेश्चन सॉल्व भी होते हैं आसानी से, लेकिन मैं आपको बेसिक मेथड से भी बताऊंगा जो भी जिससे भी हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और हमारे आंसर बहुत सटीक आएंगे, कम टाइम में आएंगे दोस्तों। तो इसलिए हमको अलग-अलग क्वेश्चनों के लिए अलग-अलग सूत्र याद नहीं रखना पड़ेगा। पहले सूत्र से कर लेते हैं। नए बच्चे की आयु चाहिए हमको तो पुराना औसत रखेंगे दोस्तों। पुराना औसत इसने दिया है कितना था पहले औसत, पंद्रह वर्ष था दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रही है देखो, औसत में कमी हो रही है कि वृद्धि हो रही है। पहले पंद्रह था और अब कितना रह गया औसत घट के चौदह रह गया एक जने के आने से, तो औसत में कमी हुई है, कमी हुई है तो चिन्ह माइनस का आएगा दोस्तों। कुल व्यक्ति कितने हैं अब, पहले पांच से एक जना और आ गया तो कितने हो गए दोस्तों छह। कितने ही कमी हुई है दोस्तों, पंद्रह से चौदह रह गया, मतलब एक की कमी हुई है, एक को गुणा कर दिया तो पंद्रह माइनस में छह, पंद्रह में छह गए दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा आंसर आया नौ वर्ष। तो नए बच्चे की आयु हो जाएगी दोस्तों नौ वर्ष, ठीक है। ये तो है शॉर्ट मेथड, यानी कि एक फॉर्मूला जो चलता है बुक्स में दिया हुआ है, लेकिन ऐसे अगर फॉर्मूला याद करने लगोगे तो औसत में दोस्तों बहुत सारे फॉर्मूले हैं और हर क्वेश्चन के हिसाब से फॉर्मूला चेंज होगा और हमको सेट करना पड़ेगा। तो हम इसके भाषा के आधार पर क्वेश्चनों को हल करना सीखेंगे, जो कि हमारा बेसिक माध्यम है। तो देखिए भाषा के आधार पर क्वेश्चन को कैसे सोल्व करते हैं, कैसे हम बेसिक से सोल्व करेंगे उसको समझ लेते हैं दोस्तों। आप ये देखिए, पहले परिवार में कितने सदस्य थे, पांच सदस्य हैं और उनकी औसत आयु कितनी है दोस्तों, पंद्रह। तो मैंने कल आपको कुल टोटल आयु निकालने के बारे में सिखाया था, या कुल चीजें या कुल योग निकालने के बारे में कल मैंने आपको बताया था। तो आप क्या करेंगे, इस संख्या को इस औसत से गुणा कर देंगे तो कुल योग आ जाएगा उसकी आयु के पांच जनों का। तो पंद्रह पंजे के पिचहत्तर दोस्तों यह आ गया। और बच्चा आने से औसत आयु कितनी हो गई है दोस्तों, चौदह वर्ष हो गई है। चौदह वर्ष हो गई तो अब कितने जने हो गए बढ़ के, पांच और एक छह, छह को चौदह से गुणा करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा 84 चौरासी, ठीक है। तो नए बच्चे की वजह से ये फर्क पड़ा है, तो जो आयु होगी वो इनका अंतर होगी, नए बच्चे की आयु क्या होगी, इनका अंतर। चौरासी में से पिचहत्तर घटाएँगे दोस्तों तो आंसर आ जाएगा वही हमारा नौ वर्ष दोस्तों, ठीक है। क्लियर कर पाए आप लोग? तो यही हमारा बेसिक तरीका है, आपको कोई सूत्र याद करने की जरूरत नहीं है। अगर आप करेंगे तो बहुत सारे सूत्र औसत में और हर क्वेश्चन के हिसाब से सूत्र चेंज होता है, तो आप परेशानी में पड़ जाएँगे। आप क्वेश्चन के लैंग्वेज को पढ़िए और आंसर निकालना सीखिए दोस्तों, ठीक है। आइए अब अगले क्वेश्चन की तरफ अब हम चलते हैं। तो ये रहा दोस्तों आज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चौंतीस मजदूरों के एक दिन का औसत वेतन छियालीस पॉइंट पचास रुपये है। एक मजदूर के आ जाने से औसत वेतन में पचास पैसे की वृद्धि हो जाती है, तो नए मजदूर का वेतन क्या है? मैंने आपको बताया था इसके बारे में कैसे आपको सॉल्व करना है, नए के बारे में निकालना है तो आप कॉमन सेंस से इसको सॉल्व करिए, कोई सूत्र कोई फॉर्मूला लगाने की आवश्यकता नहीं है। देखिए नया मजदूर आया है तो पहले चौंतीस थे, आप कितने हो गए होंगे पैंतीस, और इनका टोटल कितना हो जाएगा वेतन का, इसके औसत से गुणा कर दो, टोटल पैंतीस जनों का औसत पचास की वृद्धि हो गई ना, आप पहले छियालीस पॉइंट पचास था, इसमें पचास पैसे की वृद्धि हो गई, तो अब कितना हो जाएगा ये सैंतालीस। माइनस में दोस्तों पहले कितने आए थे चौंतीस, और उनका औसत कितना था दोस्तों, पहले का औसत था छियालीस पॉइंट पचास था दोस्तों, औसत कितना था छियालीस पॉइंट पचास रुपये उनका औसत था, ठीक है दोस्तों। अगर मैं यहाँ से इसको सोल्व करूं तो देखो पैंतीस को अगर मैं सैंतालीस से गुणा करता हूं तो पैंतीस सत्ते के दो सौ पैंतालीस की पाँच, हासिल में चौबीस, पैंतीस चौक एक सौ चालीस और बीस साठ और चार चौसठ, सोलह सौ पैंतालीस इधर से आ गया। और इधर से कितना आया देखो, इसको मैं सोल्व करने के लिए आपको बताता हूं कि आप इस पॉइंट को हटा लो तो यहाँ दो जीरो बढ़ जाएगी, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगी, पाँच से काटेंगे पाँच नौ के पैंतालीस, एक बच गया पाँच दिया पंद्रह, ठीक है। और इसको काट दिया हमने दो बार दोस्तों, ठीक है। इसको दो से यहाँ से काटा तो ये आ गया सत्रह, सत्रह को तीन से गुणा किया सत्रह तिया के इक्यावन, हासिल की पाँच, सत्रह नब्बे के एक सौ तिरपन और पाँच एक सौ अट्ठावन। दोस्तों ये आप हमारे पास आया पंद्रह सौ इक्यासी। तो नए व्यक्ति का जो वेतन है, जो उसका पेमेंट है नए मजदूर का, वो क्या आएगा, पांच में से एक गया चार, ठीक है दोस्तों, यहाँ चौदह में से आठ गए तो आ गया छः, तो हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों चौसठ रुपये। तो इस नए व्यक्ति का वेतन कितना होगा दोस्तों, चौसठ रुपये होगा। तो हमको कोई सूत्र लगाने की जरूरत नहीं है, हम इजी वे में कॉमन सेंस से मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं बेसिक तरीके से दोस्तों, ठीक है। रटने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, सीख कर जाएंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, एक कक्षा में 20 छात्रों तथा शिक्षक की औसत आयु 15 वर्ष है। यदि शिक्षक की आयु छोड़ दी जाए तो औसत दो वर्ष घट जाता है, शिक्षक की आयु ज्ञात करें। दोस्तों देखिए पहले 20 छात्रों और शिक्षक मतलब 21 जनों को औसत दे रखा है 15 वर्ष दोस्तों, ठीक है। तो हम 21 को कैसे गुणा करें, पंद्रह से गुणा कर देंगे, टोटल निकल जाएगा उन सबका, ठीक है। अब इसने बोला यदि शिक्षक की आयु छोड़ दी मतलब कितने छात्र बचे हैं, केवल बीस छात्र, तो औसत दो वर्ष घट जाता है, मतलब पहले पंद्रह था तो अब कितना रह गया औसत, तेरह रह गया, और छात्र कितने रह गए दोस्तों, बीस रह गए, ठीक है। अगर इस बड़ी संख्या में से मतलब इक्कीस में से बीस का घटाऊंगा तो एक जने का निकल जाएगा, एक जने का आयु निकल जाएगी, एक जने का जो डिफरेंस जो यहाँ पे डिफरेंस आएगा वो एक जने की आयु होगी, आयु किसकी होगी वो शिक्षक की आयु होगी, क्योंकि इसी को तो छोड़ा है हमने। शिक्षक की आयु छोड़ी तो शिक्षक की आयु निकलेगी। तो बस इसको आप सोल्व कर लीजिए। देखिए दोस्तों, पंद्रह एकम पंद्रह की पाँच हासिल एक, पंद्रह दूनी तीस और एक इकतीस दोस्तों, यहाँ से आया बीस बीस को तेरह से गुणा किया, तेरह दूनी छब्बीस, ज़ीरो। दो साठ में से ये गए तो देखो पाँच का पाँच, ग्यारह में छह गया दोस्तों पाँच, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें प्राप्त हुई शिक्षक की आयु पचपन वर्ष, और पचपन वर्ष इस क्वेश्चन का राइट आंसर है दोस्तों। तो कोई सूत्र लगाने की यहाँ भी जरूरत हमको नहीं पड़ी, बेसिक से ही आंसर आ गया है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। आइए दोस्तों, ये अगला सवाल, अगला सवाल इस प्रकार है, किसी कक्षा में पंद्रह छात्रों का औसत वजन 1.5 किलोग्राम बढ़ जाता है, जब कब बढ़ा यह वजन? जब 40 किलोग्राम वजन के एक छात्र की जगह नया छात्र आ जाता है, नए छात्र का वजन कितने जो किलोग्राम है कितना होगा, ठीक है, ये इसने बोला है दोस्तों। तो ये देखिए आप कि यहाँ पे क्या हुआ है, क्वेश्चन का लैंग्वेज अलग हो गई है। अब जो पहले हमने किए वो अलग टाइप के थे, दिखने में एक जैसे हैं, लेकिन जब पढ़ेंगे तब पता लगेगा कि अलग है। यहाँ क्या बोला है इसने कि नए छात्र का वजन निकालना है, लेकिन यहाँ पे बीच में गड़बड़ क्या हुई है कि जो चालीस किलोग्राम का छात्र था उसकी जगह नया छात्र आया और उसकी वजह से गड़बड़ हुई है कि डेढ़ किलोग्राम औसत बढ़ गया है पंद्रह छात्रों का। दोस्तों अगर 40 किलोग्राम का छात्र ही रहता तो कोई फर्क पड़ता है क्या औसत पे? नहीं पड़ता, 40 किलोग्राम वाला ही रहता तो औसत वो के वो ही रहता। तो 40 वाला जाने की वजह से जो नया छात्र आया उसकी वजह से औसत कितना बढ़ गया है, 1.5 किलोग्राम, मतलब डेढ़ किलो बढ़ा है दोस्तों, ठीक है। तो डेढ़ किलो बढ़ा है मतलब वो जो नया छात्र आया उसका वजन ज्यादा होगा, ज्यादा होगा, इसी को बैलेंस करने के लिए औसत बढ़ गया कितना, डेढ़ किलो। तो उसका कितना ज्यादा होगा, देखिए दोस्तों कितना ज्यादा होगा जब आपको ये पता लगाना, 40 तो था ही था उसका, 40 से कितना अधिक होगा इसको निकालने के लिए आप कुल छात्रों की संख्या को जो बड़ा है उससे गुणा कर देंगे। 15 को 1.5 से गुणा किया दोस्तों तो यहाँ 40 प्लस में यह आ गया दोस्तों 22.5, ठीक है। टोटल किया इसका दोस्तों हमें प्राप्त होएगा ये 62.5 किलोग्राम। तो जो ये 62.5 किलोग्राम था ये वजन था दोस्तों नए छात्र का, न्यू स्टूडेंट का वजन कितना था दोस्तों, 62.5 किलोग्राम। इसी की वजह से कितनी बढ़ोतरी हुई थी औसत में, 1.5 किलोग्राम की, ठीक है। तो इसीलिए इसका आंसर आ गया 62.5 किलो। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, नौ छात्रों के औसत अंक 63 है, इनमें से तीन के प्राप्तांक अठहत्तर, उनहत्तर, अड़तालीस है, तो शेष छह छात्रों के औसत कितने हैं दोस्तों। इस प्रकार क्वेश्चन करने के लिए आप क्या करो, पहले इन नौ छात्रों के टोटल अंक निकालो कितने हैं। नौ को गुणा करूंगा दोस्तों 63 से, तो गुणा करने पर आ गया दोस्तों नौ तिया सत्ताईस, दो, नौ छह चौवन और दो छप्पन, पाँच सौ सड़सठ आया दोस्तों। और इन तीनों को जोड़ दो कि इन तीनों को कुल कितना होएगा, तो यहाँ से मैंने जोड़ा आठ और नौ सत्रह और आठ पच्चीस की पाँच, हासिल का दो दोस्तों, दो और चार छः और छः बारह और सात दोस्तों, बारह और सात ये हो गए दोस्तों उन्नीस, बारह और सात हो गए दोस्तों उन्नीस। तो इसको अगर मैं यहाँ से घटाऊं तो मेरे पास आएगा दोस्तों यहाँ पे दो, सोलह में से नौ गए तो सात और चार में से एक गया तीन, तीन सौ बहत्तर आएगा दोस्तों। ये कितने जनों को बचा है देखो, नौ टोटल थे, तीन के हमने हटा दिए तो कितने जनों का बच गया अपने आप ही, छह जनों का टोटल बच गया। और छह जनों का यदि औसत निकालना है तो छह का भाग लगा देंगे, छह का भाग लगाया दोस्तों छह छह छत्तीस, एक बच गया, छह दूनी बारह, तो आगे हमारे पास बासठ अंक, मतलब छह जनों का जो औसत अंक होगा वो कितना होगा दोस्तों, सिक्सटी टू होगा, बासठ होगा, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। आइए दोस्तों अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन इस प्रकार है, 25 संख्याओं का औसत 18 है, प्रथम 12 संख्याओं का औसत 14 है, अंतिम 12 का औसत 17 है, तो तेरहवीं संख्या क्या होगी? मैंने मान लिया देखो 25 यहाँ से यहाँ तक की संख्या है टोटल दोस्तों कितनी है, 25। इसने बोला कि 12 तो पहले, इधर की 12, शुरू की 12 दोस्तों, ठीक है, और अंत की 12 दोस्तों, अंत की 12 यहाँ से लेके यहाँ तक की, ठीक है। ये तो इसका औसत दे रखा और बीच की एक तेरहवीं संख्या इसने हमसे पूछ ली, तो हम कैसे करेंगे इसको, कुल पे ही निकालेंगे दोस्तों। देखो क्वेश्चनों का आंसर कुल में ही छुपा होता है, कुल योग निकाल लो। पच्चीस का पहले गुणा करो अट्ठारह से दोस्तों, तो पच्चीस अट्ठारह दो सौ की जीरो हासिल बीस, पच्चीस एकम पच्चीस और बीस पैंतालीस, चार सौ पचास से टोटल योग आ गया। अब इन बारह बारह का निकाल लेते, पहले इस बारह का निकाला हमने, तो देखिए बारह चौक बारह और चौदह, बारह को चौदह से गुणा करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों हमारे पास, बारह को चौदह से गुणा किया, बारह चौक अड़तालीस की आठ हासिल चार, बारह एकम बारह और चार सोलह, एक सौ अड़सठ यहाँ से आए दोस्तों। और इस बारह का निकालेंगे तो इसका औसत था सत्रह, सत्रह से गुणा करेंगे, सत्रह दूनी चौंतीस की चार हासिल तीन, सत्रह एकम सत्रह और तीन बीस, दो सौ चार यहाँ से आए। इन दोनों के यदि मैं जोड़ू, दो सौ चार में एक सौ अड़सठ को जोड़ दिया तो यहाँ से आया चार आठ बारह, ठीक है, और एक छः और एक सात, और ये आ गया तीन सौ बहत्तर दोस्तों। अब अगर मेरे को तेरहवीं संख्या निकालनी है तो देखो 25 का तो योग ये रहा 450 और 12 और 12 चौबीस का ये रहा तीन सौ बहत्तर, इस तीन सौ बहत्तर को यहाँ से घटा देंगे तो 10 में दो गए आठ, ठीक है दोस्तों, 14 में सात गया सात, तो हमें ये जो एक बची हुई है, बची हुई कौन सी दोस्तों, तेरहवीं, कौन सी बची हुई है, तेरहवीं, तेरहवीं का मान प्राप्त हो जाएगा। तेरहवीं का मान क्या है, अठहत्तर, तो तेरहवीं संख्या होगी दोस्तों अठहत्तर। तो आज की वीडियो में हमने इतने ही क्वेश्चनों को सोल्व किया है दोस्तों, ठीक है। आगे इसका एक और भाग आएगा, उसमें और अच्छे क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन है क्रिकेट से संबंधित, रनों से संबंधित जो क्वेश्चन आते हैं वो उसमें रखे गए हैं दोस्तों, तो आप उसको जरूर से जरूर देखिएगा। और इस वीडियो को भी देखने के लिए, सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।